Good morning all India radio और राज्यसभा के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत है। अगर all india radio के अंदर न्यूज़ की बात करें तो कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट देश देशांतर के अंदर ओटीटी के रेगुलेशन के बारे में बात की गई है, डिस्कस करेंगे। और the big picture के अंदर बात की गई है प्राइवेटाइजेशन के बारे में, सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव बातें गवर्नमेंट के तारीफदार तारीफ हो रही है, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं निकलता है। और एक दिन पुराना आर्टिकल है जो modernisation of weapons defence sector की बात हो रही है, वहाँ भी गवर्नमेंट की ही तारीफ हो रही है, कुछ खास पॉइंट नहीं निकलता है। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। देखो, नई गाइडलाइंस आई है ओटीटी प्लेटफॉर्म जो है ओवर द टॉप, ये प्लेटफॉर्म को रेगुलेट करने के लिए, जैसे नेटफ्लिक्स, अमेजन जैसे प्लेटफॉर्म को, फेसबुक जैसे, मतलब ऐसा प्लेटफॉर्म जिसका यूज़र 50 लाख यूज़र से ज़्यादा हो, 50 लाख से ज़्यादा हो, इनको रेगुलेट किया जाएगा। ये बात ध्यान रखना, इससे नीचे वाले को नहीं। ये कीवर्ड है। अगर कोई गलत तरीके से कुछ पॉइंट या कुछ भी डालता है, मतलब गलत बात करता है जो सरकार के लिए आपत्तिजनक हो, 24 घंटे के अंदर उसे हटाना होगा और नियम का पालन करना होगा। सख्त रुख रिएक्शन अपनाया जाएगा इसके ऊपर। देखो, एक तो ग्रीवियंस ऑफिसर भी बनाना पड़ेगा, 24 घंटे के अंदर हटाना पड़ेगा, और एक मैकेनिज्म भी बनाना पड़ेगा जिसके अंदर रिटायर्ड जज वगैरह होंगे, तो लीगल एडवाइज़र भी इसके अंदर होंगे। कोई आपत्तिजनक कंटेंट जैसे पोर्नोग्राफी, फ़ोटो, इस तरह से ब्लैकमेल हो, बहुत सारी दिक्कतें आती थी। अच्छी पहल है। देखो, किसी का अकाउंट हटा नहीं सकता है। अगर कोई कुछ पोस्ट डालता है तो बड़े बड़े लोग या, या फिर कोई भी कोई ऐसा कंटेंट डालता है तो ऑटोमेटिक ये जो ओटीटी वाले हैं हटा देते थे उसके पोस्ट को। अगर उसको उसके ही चीज़ों को बुराई कर दे कोई तो अब नहीं हटा सकता। बच्चों के अंदर जो मेंटल हेल्थ चेंज देखने को मिल रहा था, पोर्नोग्राफी वगैरह लेके साइबर अपराध बढ़ रहा था, फेक न्यूज़ बढ़ रहा था, लॉ एंड ऑर्डर में समस्या आ रही थी। देखो, फिल्मों को रोकने के लिए सेंसर बोर्ड है, न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग को रोक न्यूज़ को रोकने के लिए ब्रॉडकास्टिंग एजेंसी है, तो इसके लिए भी ज़रूरी था। बेसिक फाउंडेशन नींव भारत की है, गाली गलौज का कॉन्सेप्ट तो भारत में है ही नहीं। आईपीसी है, आईपीसी के अंदर कुछ प्रोविज़न है हमारे पास, आईटी के अंदर कुछ प्रोविज़न है हमारे पास। हेल्दी एटमॉस्फेयर हम बना पाएंगे, हम अप, अपने कंटेंट को वेरीफाई करा पाएंगे। अगर हम हमें कोई लगता है कोई आपत्तिजनक है तो उसे बताना होगा कि कौन से सोर्स से आए हैं। तो कोड ऑफ एथिक्स का एक अच्छा आप एग्जाम्पल समझ सकते हो। मतलब ये कुल मिलाकर रेगुलेशन बहुत ही अच्छा आप स्टेप कह सकते हो गवर्नमेंट की। तो आंसर्स के अंदर आप इन सब चीज़ों को यूज़ कर सकते हो। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.